हेलो एवरीवन, आज के सेशन में हम करेंगे that what is the mitochondria, its definition, structure and function, यानी कि इसकी संरचना और इसके क्या कार्य होते हैं उसको देखेंगे। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि mitochondria होती है वो कहाँ पर प्रेजेंट होती है। जैसा कि हम सबको पता है कि जो हमारी बॉडी होती है वो छोटी-छोटी सेल से मिलकर बनी हुई होती है। तो ये सेल है वो हमारी बॉडी की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है। इस सेल की के अंदर क्या होता है कि छोटी-छोटी बॉडीज प्रेजेंट होती हैं जिनको बोलते हैं सेल ऑर्गेनल्स। और ये mitochondria जो होता है ये mitochondria भी इस सेल के अंदर प्रेजेंट होता है। ये सेल को, इन जो बॉडीज होती हैं इन बॉडीज को क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं सेल ऑर्गेनल्स। अब अपने देखेंगे कि ये mitochondria जो सेल के अंदर प्रेजेंट है इसका function क्या होता है हमारी बॉडी के लिए। तो सबसे पहले अपने देखते हैं व्हाट इज द mitochondria. तो इसमें देखेंगे mitochondria are the membrane bound organelles, यानी कि क्या है, ये एक मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल है। कैसे कि इसके जो mitochondria होगी इसके चारों तरफ क्या है, मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी। Membrane bounded organelle present in the cytoplasm of all eukaryotic cells. और ये जो mitochondria होती है वो सेल के अंदर, अब कौन सी सेल के अंदर mitochondria प्रेजेंट होती है, जैसा कि हमें पता है कि जो हमारी सेल है वो दो टाइप की होती है पूरे और ऑर्गेनिजम्स के अंदर, एनिमल्स के अंदर। तो प्रोकैरियोटिक सेल भी होती है और यूकैरियोटिक सेल भी होती है। तो प्रोकैरियोटिक सेल तो जैसे कि हमें पता है कि बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा इनके अंदर होती है, और जो दूसरे एनिमल्स होते हैं हायर एनिमल्स उनके अंदर यूकैरियोटिक सेल प्रेजेंट होती है। अगर आपको यूकैरियोट और प्रोकैरियोट के अंदर क्या डिफरेंस होता है इसकी वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल पे इसको भी पूरा डिटेल में समझाया हुआ है। इसका डिस्क्रिप्शन है वो आपको क्या है, इसका लिंक वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो यूकैरियोटिक सेल्स होते हैं उनके अंदर सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये mitochondria किस में प्रेजेंट होगा, फिर यूकैरियोटिक सेल के अंदर ही प्रेजेंट होता है। That produce the adenosine triphosphate, यानी कि ये जो mitochondria होते हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, वो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी कि एटीपी। एटीपी की फुल फॉर्म भी एग्जाम में कई बार पूछी जाती है क्या होती है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कौन बनाता है, mitochondria बनाता है। The main energy molecule used by cell, यानी कि ये जो एटीपी है वो क्या होता है, ये मेन एनर्जी मॉलिक्यूल होता है जो कि सेल के थ्रू क्या है यूज किया जाता है। यानी कि इसका मेन mitochondria का function क्या हो गया, क्या है कि ये mitochondria होती है वो एक मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल है जो कि साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होती है सेल के, और ये जो mitochondria है ये हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करती है।
और किस फॉर्म में प्रोवाइड करती है? एटीपी की फॉर्म में। यानी हमारी बॉडी के अंदर जो हम न्यूट्रिएंट्स खाते हैं, यानी कि जैसे कि कोई ग्लूकोज लेते हैं अपने, तो वो ग्लूकोज हुआ या प्रोटीन हुआ, फैट हुआ, इन सबको क्या करेगी एनर्जी, इनको एक एनर्जी की फॉर्म में प्रोड्यूस कर देती है, यानी कन्वर्ट कर देती है। तो ये क्या करेगी, एटीपी की फॉर्म में स्टोर करके रखती है अपनी बॉडी के अंदर और फिर एनर्जी प्रोवाइड करती है। तो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करने का मेन function किसका होता है, वो होता है mitochondria का। ओके, अब इसके बाद में अपने देखते हैं कि that what is the diagram it's, यानी कि अब mitochondria का डायग्राम देखते हैं अपने क्या होता है। The diagram of the mitochondria given below illustrate the several structural features of the mitochondria. अब इसकी स्ट्रक्चर है वो दी हुई है, एक डायग्राम के थ्रू आपको एक्सप्लेन करती हूँ, साथ में उसकी थ्योरी भी दी हुई है। तो सबसे पहले अपने इसका एक डायग्राम है उसको समझ लेते हैं कि ये जो mitochondria का डायग्राम क्या होता है और कैसे होता है। तो जैसा कि हमने पढ़ा था इसकी डेफिनेशन के अंदर, ये एक मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर होती है। तो मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि जैसा आप इस डायग्राम के अंदर देख रहे हो कि ये इनर मेम्ब्रेन दी हुई है और ये आउटर मेम्ब्रेन दी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले ये बाहर की तरफ ये वाली जो है ये आउटर मेम्ब्रेन है और फिर अंदर वाली है जो ये आप वाइट कलर की देख रहे हो ये इनर मेम्ब्रेन है। तो ये मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर हो गई, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, दो आउटर और इनर मेम्ब्रेन, दोनों मेम्ब्रेन प्रेजेंट है और दोनों मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है कि स्पेस प्रेजेंट होता है, तो उसको बोलेंगे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, ठीक है। और उसके बाद में ये जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो क्या है, फिंगर लाइक फोल्डिंग की तरह क्या है, फोल्डेड होती है, यानी कि फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बना लेती है। और इन जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं क्रिस्टी। क्या बोलते हैं, क्रिस्टी। ये जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है आपको इसके अंदर, इसको बोलते हैं क्रिस्टी। फिर उसके बाद में और क्या प्रेजेंट होता है इस स्ट्रक्चर के अंदर, इस स्ट्रक्चर के अंदर जो नेक्स्ट प्रेजेंट होता है वो है मैट्रिक्स। यानी कि ये तो होगी जो इनर मेम्ब्रेन थी वो क्या है, फिंगर लाइक फोल्डिंग्स बना के क्रिस्टी बना रही थी। क्रिस्टी के फिर अंदर वाली साइड क्या है कि मैट्रिक्स प्रेजेंट होता है। ये जो स्पेस है इसका, ये वाला स्पेस है जो सारा अंदर का, ये क्या है, मैट्रिक्स है। फिर उसके बाद में और क्या प्रेजेंट होता है इसके अंदर, ये जो आप ग्रीन कलर का देख रहे हो ना, ये है राइबोसोम। इसके अंदर क्या है, राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं और क्या है, प्रोटीन भी प्रेजेंट होते हैं। यानी कि इसके अंदर एफ नोट और एफ वन एटीपीएस की फॉर्म में पोर्शन प्रेजेंट होता है। अब जैसा कि आप ये, ये क्या होता है कि इस क्रिस्टी के ऊपर ही प्रेजेंट होता है। अब ये स्ट्रक्चर है ऐसे होती है, अब ये जो ये स्टोक लाइक स्ट्रक्चर है ना, इसको तो बोलते हैं एफ नोट पोर्शन, और ये जो राउंडेड बॉल लाइक स्ट्रक्चर दी हुई है ये होता है एफ वन पोर्शन। क्या होता है? F one portion. अब अपने को इसकी क्या है स्ट्रक्चर वैसे आउट जो बाहर बाहर दी हुई है वो तो अपनों ने देख ली, और इसके अंदर क्या है कि डीएनए भी प्रेजेंट होता है। अब इसको अच्छे से कैसे इसका क्या मतलब स्ट्रक्चर कैसी दी होती है, किसका क्या function है, उसके बारे में अपने पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अपने देखते हैं कि इसकी स्ट्रक्चर mitochondria की कैसे होती है। अब वो डायग्राम है वो अपने माइंड में एक बार सेट कर लिया अपनों ने, अब पढ़ते हैं तो ये अपने को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले इसकी स्ट्रक्चर देखते हैं, structure of mitochondria. तो इसकी स्ट्रक्चर क्या दी हुई है कि the mitochondrion is a double membrane rod shaped structure. यानी कि जैसा हमने देखा था कि जो mitochondria थी वो क्या है, रोड शेप स्ट्रक्चर थी, और कैसी थी, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर। इस तरीके से डबल मेम्ब्रेन थी और रोड लाइक स्ट्रक्चर बनी हुई थी, ठीक है। फिर structure found in both plants and animal cells, यानी कि जो mitochondria होती है वो प्लांट सेल के अंदर भी प्रेजेंट होती है और एनिमल सेल के अंदर भी प्रेजेंट होती है। फिर उसके बाद में अगर इसका अपने साइज देखते हैं कि इसका साइज क्या होता है, its size ranges from the 0.5 to 1 micrometre in diameter, यानी कि 0.5 से 1 माइक्रोमीटर का डायामीटर होता है इसकी जो साइज होता है वो साइज रेंज बताई हुई है उसके बाद में। फिर द स्ट्रक्चर कंप्राइजेज एन, जैसा हमने पढ़ा था कि इसके अंदर आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन होती है, तो यही इसके अंदर लिखा हुआ है कि structure comprises an outer membrane and inner membrane and a gel like material called matrix. यानी कि जो क्रिस्टी के अंदर इनर मेम्ब्रेन के अंदर वाला पोर्शन मैट्रिक्स था, जैसे अब ये स्ट्रक्चर है, ये आउटर मेम्ब्रेन होगी, फिर ये इनर मेम्ब्रेन होगी, फिर जो ये अंदर का पोर्शन है वो है मैट्रिक्स। अब जो इनर मेम्ब्रेन थी इस वो अंदर से क्या है फिंगर लाइक फोल्डिंग्स इसने बना ली थी, जिससे क्या होता है ये जो फिंगर लाइक फोल्डिंग्स बना लेती है क्रिस्टी होती है, वो क्रिस्टी का function क्या होता है, मतलब ये क्या काम आती है, ये ऐसे फोल्ड क्यों हो जाती है, इससे क्या बेनिफिट होता है। इससे क्या होता है कि सेल का जो सरफेस एरिया होता है ना वो इंक्रीज हो जाता है mitochondria का। इससे क्या होगा, इससे क्या होगा कि जो हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी बन रही है वो एनर्जी क्या है ज़्यादा बनती है। फिर एनर्जी प्रोडक्शन क्या होगा, जितना ज़्यादा होगा हमारी बॉडी उतना ही ज़्यादा क्या करेगी, वर्क करती है। फिर फिर उसके बाद में अपने नेक्स्ट देखते हैं the outer membrane And the inner membrane are made of proteins. जो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन होती है वो किसकी बनी हुई होती है? प्रोटीन्स की बनी हुई होती है and phospholipid layers separated by the inter membrane space. अब जैसा कि आपको डायग्राम के अंदर दिखाया था, दोबारा दिखाती हूँ कि जो आउटर मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन है ये, और ये आउटर मेम्ब्रेन। तो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में ये जो स्पेस प्रेजेंट है, ये स्पेस क्या कहलाता है? इनर मेम्ब्रेन स्पेस। यानी कि दोनों के बीच का स्पेस क्या हो जाएगा? इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहेंगे इसको। द आउटर मेम्ब्रेन कवर्स, अब क्या कहा है कि जो आउटर मेम्ब्रेन होती है वो क्या कवर करती है? Cover the surface of the mitochondrion and has a large number of special proteins known as the porins. अब ये क्या होता है कि आउटर मेम्ब्रेन क्या है कि जो कवर करती है सरफेस एरिया को, और इसके ऊपर क्या होता है, it has a large number of special proteins. इसके ऊपर क्या है, स्पेशल प्रोटीन्स प्रेजेंट होती है जिनको पोरिन्स कहा जाता है। अब ये पोरिन्स किस लिए होती है, इनका function क्या होता है? तो ये पोरिन्स क्या करती हैं, जो मान लो ये आउटर मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन के ऊपर इस तरीके से मान लो स्पेशल प्रोटीन्स प्रेजेंट है, ये पोरिन्स क्या करती हैं, जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, उनको क्या है कि अंदर जाने की क्या है परमिशन देती हैं। ठीक है, इसके थ्रू क्या है कि स्पेशल जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो अंदर जा सकते हैं, तो ये इसके लिए काम में आती हैं। फिर उसके बाद में अपने देखें क्रिस्टी का क्या function होता है, क्रिस्टी क्या होती है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था कि जो ये इस तरीके से mitochondria है, ये आउटर मेम्ब्रेन होगी, फिर अंदर की तरफ ये फोल्डिंग्स प्रेजेंट है इस तरीके से। तो ये जो फोल्डिंग्स में जो ये प्रेजेंट है फिंगर लाइक स्ट्रक्चर, उसको क्या बोलते हैं, उसको ही बोलते हैं क्रिस्टी। ठीक है, the inner membrane of mitochondria is rather complex in the structure. जो इनर मेम्ब्रेन होती है वो थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती है क्योंकि इसके अंदर क्या ये फोल्डिंग्स प्रेजेंट है, इसलिए कहा है। It has a many folds that form a layered structure called cristae. यानी कि ये जो फोल्ड्स प्रेजेंट होते हैं इसको कहा है कि ये लेयर्ड स्ट्रक्चर बना लेती है जिसको क्रिस्टी कहते हैं। एंड दिस हेल्प इन, यानी ये हेल्प किस में करती है, this help in increase the surface area. जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि ये सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है इनसाइड द सेल ऑर्गेनल्स, यानी कि ये जो सेल ऑर्गेनल है mitochondria उसके सरफेस एरिया को क्या करेगी, बढ़ा देगी। अब सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा। The cristae and the proteins of the inner membrane, यानी कि जो इनर मेम्ब्रेन है वो भी क्या है, प्रोटीन से बनी हुई होती है, और ये क्रिस्टी है वो किस में हेल्प करती है, aids in the production of ATP molecule. ये क्या करेंगे, एटीपी मॉलिक्यूल के प्रोडक्शन में क्या है, हेल्प करते हैं। फिर the inner mitochondrial The inner mitochondrial membrane is strictly permeable only to oxygen and ATP molecules. अब जो इनर मेम्ब्रेन होती है ना जो, वो क्या होती है, ये परमिएबल होती है सिर्फ और सिर्फ कुछ सेलेक्टेड मॉलिक्यूल्स होते हैं उन्हीं के लिए, only to oxygen and ATP molecules को ही अंदर जाने देती है, बाकी किसी और मॉलिक्यूल्स होते हैं जो दूसरे मॉलिक्यूल्स उनको अंदर नहीं जाने देती। फिर उसके बाद में a number of chemical reactions takes place within the inner membrane of mitochondria. अब इसके साथ साथ में क्या होता है कि एक नंबर ऑफ केमिकल रिएक्शंस, बहुत सारी केमिकल्स रिएक्शंस होती हैं जो कि इनर मेम्ब्रेन ऑफ mitochondria के थ्रू टेक्स प्लेस यानी कि होती हैं। ये था क्रिस्टी। क्रिस्टी के बाद में आ जाता है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। अब माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स कौन सा था? ये आउटर मेम्ब्रेन होगी, फिर उसके बाद में अपने इसकी क्रिस्टी बनाते हैं। अब ये देखो, ये आउटर मेम्ब्रेन, फिर उसके बाद में इस तरीके से फिंगर लाइक फोल्डिंग्स प्रेजेंट थी। फिर उसके बाद में ये जो इनर एरिया है, ये जो आपको ब्लू ब्लू कलर का दिख रहा है, ये वाला सारा एरिया, ये क्या होता है, मैट्रिक्स होता है। अब the mitochondrial matrix is a viscous fluid that contain a mixture of enzymes, यानी ये जो इनर सरफेस होता है ना, इसका अंदर का सरफेस होता है, वो क्या है कि जो विस्कस फ्लूइड होता है that contains the mixture of enzymes, यानी कि विस्कस फ्लूइड क्या कंटेन करेगा, मिक्सचर ऑफ एंजाइम। ये क्योंकि जो इनर एरिया है इसके अंदर जो फ्लूइड है उसी को तो मैट्रिक्स का है ना, अंदर वाले एरिया को, ठीक है। फिर इसके अंदर भी क्या होते हैं कि बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, और क्या प्रेजेंट होते हैं, प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। It also comprises the ribosomes. जैसा कि मैंने आपको ऊपर स्ट्रक्चर में दिखाया था कि इसके अंदर क्या है कि राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं। इस तरीके से क्या है कि राउंडेड फॉर्म में इसके अंदर ये राइबोसोम्स प्रेजेंट हैं। फिर उसके बाद में और क्या प्रेजेंट होता है इस मैट्रिक्स के अंदर, राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं एक तो, और इनऑर्गेनिक आयंस भी प्रेजेंट होते हैं थोड़े, और माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए, जैसा मैंने उसमें दिखाया था कि इस तरीके से डीएनए भी प्रेजेंट होता है, राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं इसकी मैट्रिक्स के अंदर, और क्या होते हैं तो छोटे-छोटे क्या है मॉलिक्यूल्स, इनऑर्गेनिक आयंस भी प्रेजेंट होते हैं। फिर और उसके साथ साथ में nucleotide cofactors and organic molecules are also present.
These enzymes present in the matrix, जो एंजाइम्स हैं मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, play an important role in the synthesis of ATP molecules. और ये जो एंजाइम्स हैं मैट्रिक्स के अंदर जो प्रेजेंट हैं वो किस में हेल्प करते हैं, एटीपी मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करने में। यानी कि एटीपी फॉर्मेशन किसके थ्रू होता है, जो मैट्रिक्स के अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। इस मैट्रिक्स के अंदर जो भी एंजाइम्स प्रेजेंट होंगे उससे एटीपी का प्रोडक्शन होता है। फिर अपने इसके बाद में देखते हैं फंक्शंस ऑफ mitochondria, कि mitochondria के फंक्शंस क्या होते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं कि सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट function है वो क्या होता है mitochondria का। जैसा कि हमने पूरे चैप्टर के अंदर ही पढ़ा है, तो उसके अंदर सबसे मेन बात अपनों ने क्या पढ़ी है पूरे जो ये पूरा mitochondria जब से पढ़ रहे हैं कि जो mitochondria होता है वो हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। The most important function of mitochondria is to produce the energy. क्या function हुआ इसका कि ये है वो एनर्जी प्रोड्यूस करने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो ये इसका सबसे मेन इम्पोर्टेंट function होता है। और ये क्या है कि एग्जाम्स में कई बार पूछा भी गया है कि सबसे इम्पोर्टेंट function यानी हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी प्रोवाइड कौन सा Cell Organelle करता है, तो इसका मेन जो ऑर्गेनल होता है वो होता है mitochondria. अब ये कैसे किस प्रोसेस के थ्रू एनर्जी प्रोवाइड करता है, बाय द ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, यानी कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस के अंदर ही एनर्जी प्रोवाइड करेगा अपने को। फिर उसके बाद में क्या दिया है, it also involve in the following process, यानी कि इसके साथ में क्या है कि ये और भी प्रोसेस के अंदर हमारी हेल्प करता है। कौन-कौन से और अदर फंक्शंस इसके होते हैं अब अपने वो देखते हैं। सबसे पहला function अपने देखेंगे, they regulate the metabolic activity, यानी कि इसका एनर्जी प्रोवाइड करने के साथ साथ में हमारी बॉडी के अंदर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती हैं उसके अंदर भी ये हेल्पफुल होता है। ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी को क्या करता है, सेल की, उनको भी रेगुलेट करता है। फिर सेकंड function इसका क्या है, promotes the growth of new cell. अब जैसा कि हमने इसकी structure पढ़ी है, अब उस structure के अंदर अपनों ने क्या पढ़ा है कि इस structure के अंदर क्या है, इसका खुद का डीएनए होता है। और ये जो डीएनए वैसे किस में प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में होता है, लेकिन mitochondria एक ऐसी structure है जिसके अंदर इसका खुद का इंडिपेंडेंट डीएनए प्रेजेंट है, जिससे क्या है कि ये किसी और पे डिपेंड ना होके खुद पे ही डिपेंड होता है, इंडिपेंडेंट होता है। और ये जो डीएनए होता है वो किसमें हेल्प करता है, इसके रेप्लिकेशन में, यानी इसी के जैसी और कॉपीज बनाने में हेल्पफुल होता है। तो फिर ये क्या करेगा, इसका दूसरा function इस डीएनए की प्रेजेंस की वजह से क्या हो गया दूसरा function हो जाएगा it promotes the growth of new cell and cell multiplication, यानी कि सेल के मल्टीप्लिकेशन में भी हेल्प करता है। फिर अपने थर्ड function इसका देखें तो क्या होता है, it helps in detoxifying the ammonia. अब ये क्या करता है कि जो भी हमारी बॉडी के अंदर अमोनिया बनता है, डिटॉक्सीफाइंग यानी कि ये जहरीला पदार्थ होता है, उस अमोनिया को क्या करेगा, उसको क्या कर देगा, डिटॉक्सीफाई कर देगा, यानी कि क्या है कि जहरीले पदार्थ को कन्वर्ट कर देता है in the liver cells, liver cells के अंदर। Next function is play an important role in apoptosis and programmed cell death. अब एपोप्टोसिस का मतलब क्या होता है, ये एपोप्टोसिस में हेल्पफुल होते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जो mitochondria होती है वो सेल डेथ में, एपोप्टोसिस का मतलब होता है सेल डेथ करने में, सेल को ख़त्म करने में हेल्पफुल होते हैं। सेल डेथ क्यों करते हैं, क्योंकि जब हमारी बॉडी के अंदर सेल्स पुरानी हो जाती हैं, जो भी सेल पुरानी हो जाएंगी तो उनको क्या है कि ख़त्म करने का काम है वो mitochondria करता है। उसके बाद में अपने नेक्स्ट function देखते हैं, इसका नेक्स्ट function क्या होता है, that it is responsible for building certain parts of the blood and various hormones like testosterone and estrogen. तो ये क्या होता है कि अपने क्या है कि सर्टेन पार्ट्स को बनाने में, कुछ पार्ट्स को बनाने में रिस्पॉन्सिबल होता है, किसके, जैसे कि ब्लड के और वेरियस हार्मोन्स, यानी कि कुछ हार्मोन बनाने में भी हेल्पफुल होता है। कौन-कौन से हार्मोन बनाता है, तो ये टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन बनाने में हेल्पफुल होता है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट function क्या होता है इसका, it helps in maintaining the adequate concentration of calcium ions with compartment of cell. अब इसका क्या मतलब है कि ये क्या करता है कि ये मेंटेन करता है कैल्शियम आयन को हमारी बॉडी के अंदर, ये मेंटेन करेगा कैल्शियम आयंस को। अब ये कैल्शियम आयन को मेंटेन का, का काम क्यों करता है कि जो कैल्शियम आयंस होते हैं वो भी हमारी बॉडी के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं, जैसे कि मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के अंदर या फिर क्या होता है कि बॉडी कॉन्ट्रैक्शन के अंदर और, और भी बहुत सारे function होते हैं जिसमें कैल्शियम है वो हेल्पफुल होता है। तो कैल्शियम आयन को मेंटेन कौन करता है, वो mitochondria करता है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट function अपने इसका देखते हैं, that it also involve in various cellular activities. ये क्या करता है कि सेल्यूलर एक्टिविटीज़ के अंदर भी हेल्पफुल होता है। अब सेल्यूलर एक्टिविटीज़ कौन-कौन सी होती हैं, लाइक सेल्यूलर डिफरेंशिएशन यानी कि सेल को डिवाइड करने में, सेल सिग्नलिंग यानी सेल को सिग्नल देने में, सेल सेनिसेंस यानी कि सेल की डेथ के अंदर, and controlling the cell cycle Cell cycle मतलब सेल डिवीजन में भी क्या है, हेल्पफुल हो रहा है ये। तो and also in the cell growth, यानी कि ये सेल के डिफ्रेंशिएशन में यानी सेल डिवीजन में, सेल को सिग्नल देने में, सेल की सेनेसेंस यानी कि सेल डेथ में, और controlling the cell cycle and cell growth यानी सेल ग्रोथ में भी हेल्पफुल होता है। तो ये था हमारा माइटोकॉन्ड्रिया टॉपिक कि ये माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या होता है और उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है और उसके फंक्शंस क्या होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। Thank you everyone.